हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल रेखा एटू जेट क्रियेशन में इस वीडियो में आप लोग चार कॉलर में तोरण पट्टी बनाना सीखेंगे और यह तोरण पट्टी बहुत ही प्यारा लगेगा जिसे हमें एस्ट्रोबेरी तोरण कह सकते हैं और यह देखिए इस तरह कहां में चार्ठो टिकिया बनाना है तो यह एक मैने बना लिया है तीन फोर में बनाना है तो बाकी में मैं एक फो बना के दिखाऊंगी कैसे बनेगा और और सब तोरण पट्टी बनाते हैं गेट पर्दा बनाने के लिए उसके बाद यह बनेगा और यह चार्ठो बनेगा और इसको जोड़ने के बाद हमारा यह पर्टी बनाएगा तो देखिए इसको इस्टार्ट करते हैं हमें सबसे पहले धागे में नौट लगाके और यह आठ शेन बनाना है इस तरीका से देखिए एक दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यह आठ हमारा चेन हो गया इसके बाद इसको ऐसे राउंड कर लेंगे राउंड बना लेंगे स्लिप स्टिच करके उसके बाद सिंगल क्रोसिया ऐसे हमें एक ग्यार अठो बनाना है एक दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार अग्यार सिंगल क्रोसिया बनाने के बाद फिर यहां पर जहां समय स्टार्ट किये थे स्लिप स्टिच कर लेंगे ऐसे, इसके बाद फिर यहां चेन बनाएंगे, चार्ठो, चार्ठो चेन बनाने के बाद इसमें जहां चेन, जिस, चेन में हम यह, चार चेन बनाएंगे, उसमें डब फिर जो अगला ये slip stitch दिख रहा है इसमें 2 double crochet बनाएंगे, एक slip stitch में 2 double crochet फिर बीज में एक chain देंगे, फिर ये slip stitch देंगे, इसमें 2 double crochet बनाएंगे और बीज में 1 chain बनाएंगे देखिए यह हमारा बन गया है दो एक चेन में दो डबल क्रोशी और एक चेन ठीक है तो देखिए यह हमारा कितना बार हमें बनाना है यह हमारा कितना बार बना हुआ है तो देखिए एक चेन कितना है बीच में तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छे साथ और ये डबल क्रोसी अगर गिनेंगे तो ये एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, इगारा, बारा, तेरा, चौदर, पंदरा, सोल्ला सोल्ला पर हुआ है इसमें अब हम धागा चेंज करेंगे देखिए आप यहाँ पे ये रेड कलड का धागा लगाएंगे तो इसको पुलट लेंगे पुलटने के बाद इसी में हम ऐसे धागे को निकालेंगे और इसको ये ग्रीन माले धागे को थोड़ा से टाइट कर लेंगे और यह जो हमारा डेड़ वाला धागा है इसमें पांच चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच पांच चेन बनाने के बाद जो हमारा यह अगला एक चेन बीच का गैप है इसमें डबल क्रोसिय बनाएंगे एक दो तीन चार जो हमारा बीच का यह एक एक चेन है दो दो डबल क्रोसिय के बाद उसी में बनेगा हमारा चार डबल क्रोसिय और बीच में एक चेन देंगे और फिर नेक्ष्ट जो हमारा अगला जो चेन है एक ठो डबल क्रोसिय के बीच का उसमें चार बनाएंगे तीन एक चार फिर एक चेंड बनाएंगे फिर इसमें एक दो तीन चार यह हमारा चार डबल करोसिया हो गया एक चेंड देंगे और फिर एक दो तीन चार यह हमारा चार हो गया फिर एक चेंड हुआ फिर चार डबल करोसिया इस तरह समरा यह चार चार का डबल करोसिया साथ बनेगा साथ बार देखिए यह हमारा साथ बार चार चार डबल करोसिया का बीच में एक एक ठो चेंड का हो गया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ अब इसको हमें ऐसे पलोट लेना है अब फिर से हम पांच चेंड बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच पांच चेंड बनाने के बाद जो यह हमारा डबल करोसिया चार डबल कुरोसिया का बीच में जो एक चेन बनाए है उसमें से फिर चार डबल कुरोसिया बनाना है देखिए 2, 3 और ये 4 फिर एक डबल कुरोसिय बनाएंगे और फिर एक डबल कुरोसिय जो है उसमें 4 डबल कुरोसिय बनाएंगे और इस बर हमारा जो second round है रेड कुलर का 4 डबल कुरोसिय का ये हमारा 6 बर बनेगा हर राउंड में ये रेड कलर का जो चार डबल करोसिया का जो राउंड है हर राउंड में एक एक्ठो कम होगा और लास्ट में हमारा एक्ठो आएगा इस तरीका से देखिए ये दो, तीन, चार एक, चार हमारा, होगा आपाया चार' प्लचोट लेंगे और पलटने के बाद फिर से 5 चेन बनाएंगे 1,2,3,4,5 पांच चेन बनाने के बाद फिर जो हमारी है चार चार डबल करोसिया बीच का गयफ है फिर उसमें चार डबल करोसिया बनाएंगे इसी तरह से हमें देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच राउंड बनाना है रेड कलर से यह एक जब तक ना आ जाए देखिए यह हमारा बन गया है साथ, छे, पांच, चार, तीन, दो, एक का यहाँ पर धागा कड़ करके और इसको स्लिप स्टिश कर देंगे, बन्द कर देंगे यहाँ से और यहाँ हमें कुछ नहीं करना है और फिर से हमें यह सफेद धागा लेके और हमें एक गांठ लगा आगने के बाद यहाँ चेन बनाएंगे यह जो ग्रीन जो चेन यहाँ सा में स्टार्ट किये थे यह चार चेन बना के उपर लाए थे इसमें से हम एस्टार्ट करेंगे यहाँ पर हम चौदा चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदर चौदर चेन बनाने के बाद देखिए देखिए इसको इसमें ऐसे हमें स्लिप स्टिट से बांद देना है और फिर यहां हम चौदर चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदर चौदर चेन बनाने के बाद यह हमारा जो यह पांच-पांच चेन बना है उसके नीचे से यहां से हमें चार डबल करोसिया जो बना है यहां से हमें निकालना है चेन को इसमें रखते हुए और ऐसे हमें निकालना है फिर से हम चौदर डबल करोसिया, चौदर चेन बनाएंगे तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चौदर और फिर से हमें यहां पे इसको इस तरह से स्लिप एस्टिज कर देना है फिर चौदर चेन बनाएंगे तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चौदर और फिर यह जो चेन मला है चेन के अंदर से यहां जो डबल करोसिया यहां से निकालेंगे इसी तरह से हमें एक राउंड पुरा करना है ऐसे पुरा करना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चौदर देखिए यह हमारा हो गया है अब यहां हमें यह जो लास्ट वाला एक जो बचा है इसको यहां यह राउंड कैसे घुमाएंगे यह मैं बता रहे हैं यहां चौदर चेन बना लेंगे तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बार, तेरा, चौदर और यह जो चार डबल कुरोसिया बना है इसके बीचो बीच से दूड़ो डबल कुरोसिया का बीचो बीच कर लेंगे और इसके बीच से यह सिलिपिष्ट से इसको बंद कर देंगे और फिर चौदर चेन बनाएंगे तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदर और फिर इधर जो हम इस साइड जीस तरह से बनाए हैं उसी तरह से यह हमारा इस साइड का भेब फिर से यह एक राउंड हमारा कम्प्लीट होगा यहां तक देखिए यह हमारा लास्ट में यहां कम्प्लीट हो गया है यह हमारा कम्प्लीट हो गया अब इसको फिर से पलटके और इसमें अब एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ सिंगल करोशिय बना के इसके बाद से फिर हम चौदा चेन बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा बनानी के बद फिर इसमें ये जो हमारा चेन का जो ये सरकिल बना है इसमें हम इसको ऐसे बन्द कर लेंगे फिर से चेन बनाना ये स्टार्ट करेंगे चौदा ठो चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा फिर इसमें इसी तरह से हमें बन्द कर लेना है हमारा ये वाला इसी तरह से बनेगा यहां पर भी ये बिल्कुल बनते जाएगा ऐसे और फिर इधर आके हमारा एक राउंड फिर इधर से बनेगा पलट के तो ये हमारा जो चेन है चौदा चौदा का ये हमारा तीन राउंड बनेगा देखिए इसमें हमारा ये तीन राउंड हो गया है एक दो तीन ये हमारा एक दो तीन राउंड हो गया है और फिर इसमें अब यह औरेंज कलर के उन से स्टार्ट करेंगे तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट राउंड है सेकेंड राउंड का जो यहां से आके खतम हुआ है बंद हुआ है यहीं से स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट करने के लिए ऐसे धागे को बांध लेंगे, बादने के बाद आठ चेन बनाएंगे, देखिए ये आठ चेन बनाने के बाद, ये जो हमारा चेन बना है, इसी में से डबल क्रोशिय बनाएंगे, तीन ठो, एक, दो, देखिए, ये चेन में तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे, इसके बाद तीन चेन बनाएंगे, तीन चेन बनाने के बाद, फिर इसी लूप में से, तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर तीन चेन बनाएंगे, और फिर जो ये अगला हमारा चेन है, इसमें तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे, दो, तीन, फिर बीच में तीन चेन देंगे, और फिर तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे, और फिर ये नेक्स्ट इसमें भी तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे, इसी तरह मारा पहला राउंड पूरा होगा, देखिये, यह हमारा पहला राउंड कम्प्लिट हो गया है, अब यहाँ पे फिर से हम पाच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, यह पाच चेन बनाने के बाद इसको ऐसे पलट लेंगे, और पलटने के बाद फिर इसमें से यह जो तीन चेन का होल है, इसमें से तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे, दो, तीन, यह तीन डबल क्रोशिय के बाद से फिर दो चेन बनाएंगे, दो चेन के बाद इसमें से फिर तीन डबल क्रोशिय, एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिय बनाने के बाद यहाँ पर पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, पांच चेन बनाने के बाद से अब यह इसको छोड़ेंगे, यह जो तीन डबल क्रोशिय बनाने के बाद से अब इसको छोड़ेंगे, यह जो तीन डब फिर इसी में से दो तीन डबल क्रोसिया बनाएंगे दो हो गया यह तीन फिर पांच चेन बनाएंगे यह हमारा हो गया फिर इसमें तीन यह हमारा दूसरा राउंड कम्प्लीट हो गई इस तरह चारों आपस में जूड़ गया है इसके बद इसमें हमें पट्वी पनानाहीं हमैं इधर से नहीं यह राइट से स्टार्ट करेंगे इसको तो इस साइड से देखिए, स्टार्ट करते हैं इसको, तो हमने ये ग्रीन कलर का उन इसके बाद लिया है, आप साहे तो अपने उनसार कलर चेंज कर सकते हैं, तो देखिए ये, यहाँ पर धागे को बाधेंगे, बाधने के बाद 8CN बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, चेंज बनाने के बाद इसमें हम एक डबल क्रोशिय बनाएंगे, फिर चार चेंज बनाएंगे, दो, तीन, चार, फिर एक डबल क्रोशिय बनाएंगे, फिर चार चेंज बनाएंगे, फिर हम यह नेक्ष्ट में डबल क्रोशिय बनाएंगे, फिर हम, चार चेंज बनाने के बाद, फिर यह जो, अगला हमरा चेंज है, इसमें, एक डबल क्रोशिय फिर, चार चेंज, इसी तरह से हमारा, पट्टी का, पूरे डिजाइन बनेगा, फिर से हम, चार्शेन करेंगे यहां पर उसके बाद से फिर देखिए यहां पर यह जो रेड़ वाला है इसको पकड़ के ऐसे जो चेन इसमें बनाए इसको पकड़ के साथ में लेके और बनाएंगे यह इस तरह से इसके बाद फिर चार्शेन बना के और यह जो ग्रीन वाला है हमारा डबल क्रोसिया का इसमें बनाएंगे फिर चार्शेन बना के और इसमें जो ये वाला जो भाग छूटा है इसमें बीचो बीच में आप अपने अंसर देख लीजेगा इसमें मैं बनाई हूँ इसमें तीन छूटा है तो एक इधर छोड़के एक इधर छोड़के बीच वाला में मैं की हूँ दो, तीन, चर चार चैन बनाने के बाद फिर से ये जो एक गरीन वाला है इसमें बनाने के बाद फिर चार चैन बनाएंगे पिर जिस तरह हमने इस सैट बनाया हुआ है इसी तरह यहाँ पर भी बनेगा दखिये इसके बाद यहां से यह एक सफेद वाला में दो और उसके बाद यह एक औरेंज में और यह जो हमारा पॉर्षन है इसमें तीन डबल क्रोस यह जो हम बनाएं इसके बीचों बीच जो स्लिप इस्टिच दिखता है चेन बिल्कुल स्लीपी स्टिच की तरह ऐसे बीच वाला में लेके एक बनाएंगे यह मैं बता रहे हूं ताकि आपको आसानी हो कि आप कहां कहां से इसको उठाएंगे पट्टी के लिए फिर यह नेक्ष्ट में बनाएंगे ऐसे और यह दखिए दो टिकिया के बीच का यह गैफ है तो देखें इसमें हमने बना लिया है फिर चार्शेन बनाएंगे चार्शेन बनाने के बाद यह वाला जो यह वाला जो भाग है यह जहां हम ये ग्रीन वाला और ये ग्रीन दोनों एक साथ लेके और इसमें डबल क्रोसिय बनाएंगे ताकि हमारा ये एक साथ जोईंट हो जाए देखिए यहाँ पे ये बिल्कुल आपस में जुड़ गया है यहाँ पे इतना गया फ़र यहाँ पे ये ऐसे ये डिजाइन बहुत सुंदर दिखने में लगता है जब पट्टी बन जाता है तो इसके बाद फिर चार चेंड बनाएंगे और जो फर्स्ट वाला हम जैसे बनाए है वह ऐसे ही बनेगा जहां से हम सुरू किये थे उसी तरह बनेगा और फिर इसमें देखिए इसी तरह ये जुआइंट होगा है तो देखिए एक में हमारा ये कितना बन रहा है एक में देखिए यहां से हमने स्टाट के एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यार बार तेरह चौद और ये पंद्र में हमारा जुआइंट हो रहा है तो देखिए फिर से यहां से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यार बार तेरह चौद पंद्र फिर हमारा ज्वाइंट हुआ है वैसे यह चारों में होगा ठीक है तो यह मैं पूरा राउंड यह मेरा है इतना पूरा राउंड करके मैं दूसरा राउंड दिखाती हूं कैसे बन दखिए यह हमारा लास्ट वाला भी बन गया है अगर लास्ट वाला को भी गिन के देखते हैं तो गिनते हैं तो यहां से यह जोइंट हुआ है हमारा एक, दू, तीन, चार पांच, छे, साथ, आठ, नौ दस, ग्यारा, बारह तेरह, चाद़र, पंद्र पंद्र हो गया है इसके बाद इसको ऐसे पलट लेंगे और पलटने के बाद फिर से यहाँ पे हम चार चेंगे दू, तीन, चार चार चेन बनाने के बाद यह जो हमारा चेन टाइब का बना है चार चार चेन का उसमें चार चार डबल क्रोसिया बनाएंगे तीन एक चार यह मारा चार डबल क्रोसिया हो गया बीच में चेन देंगे एक ठो और फिर चार डबल क्रोसिया बनाएंगे दो हुआ तीन चार डबल क्रोसिया फिर उसके बाद एक चेन बना के फिर जो अगला हमारा चेन है उसमें चार डबल क्रोसिया इसी तरह हमारा ये पूरत दूसरा राउंड बनेगा तीसरे राउंड बे फिर हमें कलर चेंज करना है देखिए ये हमारा तीसरे राउंड कम्पलीट हो गया है अब इसको ऐसे पलट लेंगे और पलटने के बाद इसमें धागा चेंज होगा तो ग्रीन के बाद देखिए मैं रेड कलर लगा रही है आप साहे तो कोई भी कलर लगा सकते हैं अपने हिसाब से इस तरह यहां पर धागा को चेंज कर लेंगे चेंज करने के बाद इसमें आठ शेंज फिर से बनाएंगे उपर ले जाने के लिए एक दो तीन चार पांच छे साथ और यह आठ आठ शेंज करने के बाद फिर इसमें हम जो ही है हमारा एक चेंज का जो चार डबल क्रोसिय के बीच का एक चेंज जो है इसमें ऐसे चार डबल क्रोसिय बनाएंगे देखिए यह हमारा चार डबल क्रोसिय हो गया फिर से एक चेंज बनाना है और फिर जो डबल क्रोसिय चार डबल क्रोसिय के बीच का जो एक chain का space है इसमें हमें चार double crochet बनाना है फिर से एक chain बनाके फिर चार double crochet बनाना है next chain का space है इसमें इसी तरह हमारा दूसरा round complete होगा ये चार चार double crochet आप हो और यह हमारा चारचार डबल कुरोशिया का तीन राउंड बनेगा, जिसमें ये मैं दूसरा राउंड बना रही हु हुँ, उसके बाद, चोथे राउंड में फिर से पटी के, चोथे नहीं, पटी के पांचोवे राउंड कह सकते हैं, पांचोवे राउंड में फिर अलक इधर से orange color यह लगेगा तीन color यह चारचर डबल कुरोशी एक राउंड होगा और उसके बाद से फिर यह green color से मेरा design change होगा तो मैं यह दो round बना के red और यह orange से बना के मैं आपको दिखाते हूँ देखिए यह हमारा दोनों color से बन चुका है ये red और फिर पलट के इधर से red बनाने के बाद इधर से पलट के हमारा ये फिर आठ चेन बना के और चारचार डबल क्रो से बीच में एक चेन करके हमने ये pattern बना लिया है ये मेरा round पूरा हो चुका है अब इसमें हम फिर से green color को लगाएंगे उनको change करेंगे change करने के बाद फिर इसमें chain हम बनाएंगे देखिए ये मैंने 6 chain बना लिया है 6 chain बनाने के बाद इसको इसमें जो हमारा ये चारचार डबल क्रो सिया के बीच का जो ये single क्रो सिया है ये chain है एक थो उसमें single क्रो सिया से इसको बंद कर लेना है फिर से हमें 6 chain बनाना है 2, 3, 4, 5, 6 और फिर इसको हमें जो एक chain है डबल क्रो सिया के बीच का उसमें बंद कर लेना है single क्रो सिया से फिर हम 6 chain बनाएंगे बनाने के बाद इसको हम बंद कर लेंगे इसी तरह हमारा देखिए इसी तरह हमारा ये एक ये औरेंज कलर के उनके उपर का ये ग्रीन कलर का इसी तरह हमारा एक राउंड बुनाएगा दो तीन चार पांच छे और फिर से हमें उसी तरह उधर से सिंगल करोशिया बनाना है तो ये मैं बना के बताती हूँ देखिए हमारा ये पूरा एक राउंड हो गया है इसके बाद यहाँ पर ये लाश्ट में हम फिर से दस चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस करोशिया बनाने के बाद इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद इसको यही पे सिंगल करोशिया से बंद कर लेंगे क्यूंकि यह हमारा जो फंदा बना है ये फासाने के लिए जब गेट परदा हम लगाएंगे तक्खील में फासाने के लिए ये बन गया है उसके बाद जो यह चेन बनाए है चेन में हमें सिंगल करोशिया बनाना है ऐसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ सिंगल करोशिया बनेगा इसमें उसके बाद इसमें हमें स्लिप स्टिच कर देना है इस तरह उसके बाद से फिर नौ सिंगल करोशिया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ फिर यहां हमें स्लिप स्टिच कर देना है ऐसे फिर इसमें इसी तरह हमारा यह लास्ट एवन यह लास्ट वाला हमारा इसी तरह बनेगा पुरा एक राउंड उसके बाद हमारा जो यह तुरन है कम्प्लीट हो जाएगा गिट परदा इसी तरह हमें बनाना है यह इस तरह से बनने के बाद आएगा उपर देखिए देखिए यह हमारा फाइनल बन के तयार है पर यह कितना प्यारा लग रहा है आप भी इसे जरूर बनाएए ट्राइ किजिए बनाके देखिए बहुत सुन्दर लगेगा तो अगर यह मेरा तुरन पसंद आया हूँ तो आप में हमारे वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल को और ज्यादा ज्यादा सेयर करें फिर मिलतें आगले वीडियो में बाई